भाभी, अब आपकी तबीयत कैसी है?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
भाभी, मैंने सुना है कि जब औरत प्रेग्नेंट होती है तो वो अपना बहुत ख्याल रखती है, और मैं देख रही हूँ कि आने वाले मेहमान का आप भी बहुत ख्याल रख रही हैं।
ख्याल रखना पड़ता है, जब तू प्रेग्नेंट होगी ना तब पता चलेगा। जानती है आरती, इस हालत में घर के सभी लोग मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। सचमुच अपने आप को बहुत भाग्यशाली महसूस करती हूँ।
भाभी, मैंने सुना था कि सेजल शादी से पहले ही प्रेग्नेंट थी, क्या ये बात सच है? आई I mean mean, मुझे तो यकीन नहीं आता।
हाँ, ये बात सच है आरती, नादानी में भूल हो गई उनसे, लेकिन देख ये बात घर तक रहे तो अच्छा है।
हाँ, क्या आनंद के माता पिता को ये पता था?
जानते थे, आनंद ने बताया। भगवान का शुक्र है कि आनंद के पेरेंट्स ने सेजल को एक्सेप्ट कर लिया। अरे हमें तो खुश होना चाहिए कि सेजल जिसके बच्चे की माँ बनने वाली थी उसकी उसी से शादी हुई।
लेकिन हमारे घर में इस बात को लेकर टेंशन तो बहुत हुआ होगा ना भाभी?
बहुत टेंशन था। जेडी काका तो आज भी सेजल से नाराज है।
लेकिन भाभी, सेजल क्या?
तू सेजल की छोड़ अपनी सुना, तू कब खुशखबरी सुनाएगी हमें?
एक्चुअली भाभी, आपके पेट को देख के ना मुझे डर लग रहा है। आपको तो पता है ना मैं कितनी फिगर कॉन्शियस हूँ।
लेकिन एक ना एक दिन ये खुशखबरी तो सुनना नहीं पड़ेगी ना।
सुनाऊंगी, लेकिन अभी थोड़ी देर है।
कितनी देर?
पता नहीं।
दक्षा, Tulsi धीरे धीरे करके family के हर मेंबर को अपना बना रही है। पहले मिहिर को अपना बनाया, फिर बा, बापूजी, जेडी भैया, गायत्री, सेजल, यहाँ तक कि मिहिर के डैडी को भी अपना बना लिया। अब वो आरती को अपना बनाने की कोशिश कर रही है। Tulsi का राज इस घर में बढ़ने लगा है।
अरे अरे, ये Tulsi तो हमसे भी चालाक निकली। इसलिए मैंने ना मेरे चिराग के लिए भारती जैसी छोकरी को चुना है जो मेरे काबू में रहेगी। मैं तो जल्द से जल्द चिराग की शादी भारती से करवाना चाहती हूँ बाबा।
अगर Tulsi अपने आप को होशियार समझती है दक्षा, तो हम भी कुछ कम नहीं है।
बराबर है।
तो
क्या बात है भाभी, क्या बातें हो रही है?
अरे आओ गायत्री बैठो, हम हमारी ही बातें कर रहे थे।
अच्छा,
गायत्री, तुम्हें नहीं लगता है कि इन बहुओं के आने के बाद इस घर में हमारी वैल्यू कम हो गई है?
मैं कुछ समझी नहीं भाभी।
अरे बात बिल्कुल साफ है गायत्री, जब से इस घर में बहुएं आई है तब से उनका ज्यादा चलने लगा है, उन पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो राज उनके हाथ में चला जाएगा। इससे बेहतर है गायत्री कि हम तीनों एक हो जाएं।
हाँ।
आपका मतलब क्या है?
मतलब बिल्कुल साफ है, आरती और Tulsi अगर एक हो जाएंगे तो हम अलग हो जाएंगे। हमें उन दोनों को एक नहीं होने देना है। हम ब्रिटिशर्स की पॉलिसी अपनाएंगे, डिवाइड एंड रूल की। उसके बाद में देखना हमारा ही राज चलेगा।
हाँ।
भाभी, आप मुझे गलत मत समझिएगा, लेकिन मैं इन सब चीज़ों से दूर ही रहना चाहती हूँ। जो भी हो, मैं इस घर में सुखी हूँ और हमारे ऐसा करने से घर में अशांति पैदा हो जाएगी, घर लोगों के बीच दरार पैदा हो जाएगी।
अरे तो हम यही तो चाहते हैं।
लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहती, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं चाहती। घर में अपना राज चलाने के लिए मैं रिश्तों को दांव पे नहीं लगा सकती, कभी नहीं।
दक्षा, ये Tulsi के साथ साथ ये गायत्री का भी कुछ करना पड़ेगा।
लेकिन कैसे दीदी, कैसे?
अंबा भवन शुरू होने से पहले ही बंद करवा देंगे।
अच्छा।
लेकिन तो पायल को किसने इनविटेशन कार्ड दिया होगा? ऐसा कौन कर सकता है?
ओहो, किसी ने भी दिया हो, हम लोग को क्या। जिस रास्ते पर चलने वाले नहीं हो उसका नाम भी नहीं लेने का। ऐसा Dialogue है ना, रेखा ने सावन भादो पिक्चर में बोला था। दीदी आपको ऐसा लगता है ना आप रेखा की तरह दिखती हो, मतलब दिखती हो तो रेखा की तरह सोचो भी। हाँ, फिर हम लोग तो जाने वाले भी नहीं है वहां पे, तो उसके बाद में क्या परेशान होने का। परेशान होते हैं ना तो बाल सफेद होते हैं, है ना?
हाँ वो तो है, लेकिन बात ही कुछ ऐसी है ना दक्षा, मुझसे रहा नहीं जाता है। कौन कर सकता है ऐसा? हाँ
अबे करने दो ना, जिसको भी करने का है करने दो ना, हमको क्या है, हम तो जाने वाले नहीं है, है ना?
हाँ वो तो नहीं जाना है, लेकिन ये किसकी चाल हो सकती है? Tulsi की?
ओहो, होने दो ना, वैसे भी हम तो
नहीं जाने वाले हैं यही ना।
हाँ।
फिर भी दक्षा, मुझे ऐसा लगता है ना कि हम ना कल अंबा भवन चलते हैं।
नहीं बाबा, हम लोग का स्वाभिमान जाएगा। हाँ, हम लोग नहीं जाएंगे।
ठीक है बाबा, नहीं जाएंगे।
हाँ।
लेकिन दक्षा, अगर तुम्हें कोई खबर मिले ना तो जरूर मुझे बताना। Okay,
Okay,
good night.
good night.
लगता है मुझे अब सरफरोश की तरह खबरी बनना पड़ेगा। असली चाल कौन चल रहा है, सविता दीदी के Tulsi? और अब मुझे ये देखना है सविता दीदी अंबा भवन जाती है कि नहीं जाती है। चल दक्षा, बाण उपाड़। जैसे कृष्ण भगवान ने अर्जुन को बोला था ना युद्ध की तैयारी कर, उसी तरह दक्षा युद्ध की तैयारी कर और बाण उठा। हर हर महादेव। सॉरी हो जलाराम बापा, ये डिपार्टमेंट उनका है, आपका नहीं है।
क्या बात है दक्षा, तुम सोई नहीं?
नहीं, मैं सोच रही हूँ
तुमने सोचना कब से शुरू कर दिया दक्षा?
जब से तुमने बंद किया।
मेरा मतलब है ये तुम्हारे बस की बात नहीं है। तुम तो फिल्मी मैगजीन पढ़ती हो, रात रात भर फिल्में देखती हो, तुम्हारा दिमाग कमजोर हो गया। अब बंद कर दो सब प्लीज।
अरे अरे आपका टाइम मुझे ताना मारते रहते हो। तुम्हारे पास दिमाग है ना हम दोनों के लिए सोचने का? हाँ, मालूम है तुम्हारा बेटा फिल्म लाइन में है तो इंटरेस्ट रखना पड़ता है, ये सब मैगजीन है ना देखनी पड़ती है। अमिताभ बच्चन को देखो, अभिषेक बच्चन की फिल्म लाइन में कितना इंटरेस्ट लेता है।
अच्छा अच्छा, मैं भी लूंगा इंटरेस्ट। अब सो जाओ, सुबह जल्दी उठना है।
क्यों, कोई खास काम है?
लो, तुम्हें फिल्मों के सिवाय कुछ याद रहे तब ना। दक्षा का लंबा भवन का उद्घाटन है और हम सबको जाना है।
आपको जाना है ना तो जाओ। हाँ, मैं नहीं जाने वाली।
लो, सब लोग जा रहे हैं तो तुम्हें क्या ऐतराज है? अब सब लोग अंबा भवन जाएंगे, तुम अकेले बैठ के क्या करोगी?
मैं अकेली कहाँ हूँ, सविता दीदी भी है मेरे साथ, वो भी नहीं जाने वाली।
गलत, सविता भाभी भी वहां जा रही हैं। And for your information, Amba Bhavan का उद्घाटन सविता भाभी के हाथों से ही होने वाला है।
क्या कहा?
लो कर लो बात, सारे घर को पता है और इस खबरची को नहीं मालूम।
सविता भाभी ने अच्छी गुगली फेंकी, लेकिन मैं आउट होने वाली नहीं हूँ। ये बात मुझे ही नहीं बताई, छुपी रुस्तम निकली। अगर मैं ये बात नहीं जानती ऐसा कहूंगी तो हिम्मत की मजाक करने की हिम्मत बढ़ जाएगी। हम्म।
अरे बाबा, मैं तो आपका इम्तिहान ले रही थी, मुझे तो मालूम ही होता है सब। क्या आप भी। <laughs>
पर दक्षा, रात को मेरा इम्तिहान क्यों लेती हो? अब सो जाओ प्लीज, मुझे कब से नींद आ रही है। पर हाँ, रात को बुरा सपना देखकर कोई हंगामा मत करना। मुझे पता है आजकल सपने देखने का प्रोग्राम रोज शुरू हो गया है। प्लीज।
Good night, don't have sweet dreams.
Let us see.
Savita भाभी खुद जाकर मुझे मरवाना चाहती थी, मेरी बदनामी करवाना चाहती थी। भाभी आप नेहला हो तो मैं देहला हूँ, आप सीता हो तो मैं गीता हूँ, जैसे को तैसा। मैं भी कल आऊंगी अम्बा भवन के उद्घाटन में। हाँ।